नमस्कार साथियों, आज हम आपको PowervoltagecurrentResistance से संबंधित 12 सूत्र बताएंगे। यह 12 सूत्र आपके इंटरव्यू में, कंपटीशन एग्जाम में और प्रैक्टिकल कार्य में सब जगह उपयोग में लाए जाएंगे। आपको केवल एक फॉर्मूला याद करना है जिसके आधार पर आपको एक के 12 फॉर्मूले निकल जाएंगे। आशा करता हूँ आप हमारे चैनल को इस ये वीडियो देखने के बाद लाइक करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगे। तो देखिए, चलिए वो 12 फॉर्मूले कौन से हैं? पावर, वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस। सिंगल फॉर्मूला कौन सा याद रखना है आपको? पावर का वी गुना आई। इसी फॉर्मूले से मेरे ये 12 फॉर्मूले निकल जाएंगे। तो देखिए हम आपके सामने निकालते हैं। पावर बराबर क्या होता है? वी गुना आई। वी गुना आई सीधा ऐसे ही लिख लेंगे हम। अब दूसरा फॉर्मूला पावर का कैसे निकलेगा? वी को हम ओम्स लॉ के अनुसार क्या लिखते हैं? आई गुना आर। आई को ऐसे ज्यों का त्यों लिख लेंगे। तो ये कौन सा फॉर्मूला बन गया पावर का? आई का वर्ग गुना आर। देखिए बन गया। ठीक उसी प्रकार आई का पी का दूसरा फॉर्मूला, we को मैंने इस बार तोड़ा, अब मैं इस बार आई को तोड़ूंगा। अर्थात वी को मैंने ऐसे ही लिख लिया और आई को मैंने ओम्स लॉ के अनुसार लिखा। ओम्स लॉ के अनुसार क्या होता है? We upon are. इसको लिखा वी का वर्ग बटे आर, बन गया फॉर्मूला। ठीक वी का ओम्स लॉ वाला ये ऐसे ही उतार लेंगे। और वी बराबर क्या होता है, इससे निकाल लेंगे हम आई, वी का दूसरा फॉर्मूला पी बराबर वी गुना है, तो वी यहीं पर रखेंगे, आई इसके भाग में आ जाएगा पी के। ये इतना महत्व के अनुसार आता है तो जानते ही होंगे आप, पी अपॉन आई, अर्थात पी अपॉन आई बन गया। ठीक वी का तीसरा फॉर्मूला, तो यहाँ पे वी निकाल लिया मैंने, यहाँ पर वी नहीं है, यहाँ पर वी है, लेकिन यहाँ पर वी कुछ अलग प्रकार से लिखा है, अर्थात ऐसे लिखा है। तो वी निकालना है मुझे, आर इधर गुना में आ जाएगा और वी यहीं पे रह जाएगा। वी का वर्ग है ना कि वी, तुम दोनों तरफ वर्गमूल करेंगे, हमें तो वी चाहिए ना। तो ये क्या बन गया, पी का गुना आर गुना में ऊपर इसके वर्गमूल। देखिए ठीक उसी प्रकार आई का फॉर्मूला, एक तो ओम्स लॉ वाला ही लिख लिया, आई बराबर वी बटे आर होता है, तो आई का दूसरा फॉर्मूला क्या होगा, वो पावर के वाले सूत्र से निकालेंगे, आई बराबर पी के बटे में वी, आई यहीं रह जाएगा और ये वी इसके भाग में आ जाएगा। देखिए फिर आई का तीसरा फॉर्मूला, आई का फॉर्मूला यहाँ से निकाल लिया, इस फॉर्मूले में है आई, हाँ है, इधर तो नहीं है, अब यहाँ से निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ अलग तरीके से लिखा है, देखिए ऐसे, तो मुझे यहाँ से आई निकालना है, तो ये इसके भाग में आ जाएगा आर और यहाँ पर आई स्क्वायर बचेगा, तो आई दोनों तरफ वर्गमूल करेंगे, पी बटे में आर का वर्गमूल। देखिए कुछ इस प्रकार। ठीक, अब आर का formula V upon I Ohm's law के अनुसार। अब इसी सिंगल फॉर्मूले से यहाँ पे आर है नहीं है, यहाँ पर आर है, लेकिन यहाँ पे P बराबर आई स्क्वायर are लिखा है, तो आर यहीं रखेंगे और ये आई स्क्वायर है इसके भाग में आ जाएगा P के। समझ पाए ना? देखिए P बराबर आई स्क्वायर are, are यहीं रखेंगे, ये गुना में भाग में आ जाएगा और यहाँ आर बचेगा। तो क्या लिखा हमने फॉर्मूला, ये लिख दिया जो कि ये लिखा हुआ है। अब आर का तीसरा फॉर्मूला क्या होगा, यहाँ से मैंने आर निकाल लिया, यहाँ पे है नहीं और यहाँ पर है, तो यहाँ पर कैसे लिखा है ऊपर P बराबर we square बटे आर, मुझे आर निकालना, आर इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, अर्थात वो भाग में चला जाएगा, कुछ इस प्रकार से। देखिए आप हमने बारह फॉर्मूले निकाल लिए, वो बारह फॉर्मूले इस प्रकार, केवल मुझे एक फॉर्मूला याद के आधार पर मैंने ये बारह फॉर्मूले निकाल दिए, जो कि एक आसान है। और आशा करता हूँ ये आप फार्मूले आपके काम आएंगे। आप कहीं पे पावर का मान ज्ञात करना हो, वोल्टेज का मान ज्ञात करना हो, करंट का मान ज्ञात करना हो, वो भी आसान, आपको बारह फार्मूले याद करने की जरूरत नहीं है। धन्यवाद।